कि अब आज देखें मोटी वाली उन से देखें इतनी मोटी है यह उन इससे मैं आपको कैब बनाना बताऊंगी यह वाली उन आराम से मिल जाती है उन वाली सौप पे तो आप बोलना कि उन वाली टोपी वाली चाहिए हमें उन तो दे देंगे तो मैं स्टैप आपको बनाना बताऊंगी देखें बहुत स्टैचेवल है आप इसको मेरे साथ बनाए और बहुत ही जल्दी एक डेड़ घंटे में कैब बनके रेडियो जाती है तो बड़ों के लिए मैंने के लिए लाफ की बनाए व्हा इसमें मैंने 67 फंदे डाल लुठा बढ़ों के लिए अगर आप छोटों के लिए बनाना चाते हो तो फिफ्टी सेवन फंदे डाल कि उसको सील्देर टो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं आज देखें मोटी वाली उन से मैं आपको एक Kiss बना चाहिए मूटी वली तो यह आराम से मिल जाती है गया तो इसपे मैंने इधstüt सैवन फंदे डाले हैं और गजार विजाइनर डाले पिए लेहिऊंगे उसमें और बढ़ें के लिए ये चैप तो चोटों के लिए आपको बनाना है बड़े लेडिज जैन्स किसी के लिए भी है तो इस पे मैंने देखिए फंदे डालना में बता देते हूं आपको इस देखिए एक साइड आप ऐसे डबल कर लेजिए धागा इसमें मैंने सिंगल धागे से ही डाला है ईसमें सिंगल धागे से आपको बनाना बताती हूं कैसे हमने डिजाइनर फंदे डालने हैं ऐसे इक इस साइड से एक साइड से एक एसे इस तरीके से आप देजाइनर फंदे डाल लिजे और 8 नंबर की मैंने राउन वाली नीडल ली है क्योंकि फंदे कम है पर मोटी उन है तो ज्यादा बनता है तो इसलिए आप बड़ी वाली नीडल भी ले सकते हैं अगर आप सिंगल वाली राउंड वाली नी ले रहे हैं बड़ी वाली ले रहे हैं तो आठ नंबर की मैंने इस पे शिलाई ले रखी है क्योंकि ज्यादा पफ वाली आएगी अगर आप इस पे छे, साथ नंबर पर भी इसको बना सकते हैं अच्छे को बहुत मोटी उन है ये देखे पास से दिखाते हूं आपको देखे कितनी मोटी है ये और इस तरीके से गोले में आती है तो यहां तक मैंने बना लिया है इसको तो मैंने यहां से फंदे डाले बनाना स्टार्ट करती है वस यही हमने डिजाइन बनाए है इसमें और कुछ भी नहीं कराए बिल्कुल सिंपल तरीके से बीगनर भी आराम से बना सकते हैं जिसको कैप बनाना नहीं आती तो देखे फ्रेंड कैसे हम बनाएंगे इसमें फंदे हमने डाल दिये तो फिर उल्ट हमें पहली स्लाइ पहली हम बनाएंगे इसमें जैसे हम फंदे डालेंगे तो पहला फंदा भी हम बनाते हैं तो यसे फिर दूसरा हमने सीधा बनाना है एक उल्टा एक इसमें डाले हैं पूरी स्लाई हम ऐसे बना देंगे पहले स्लाई उल्टी साइड से हमारी स्टार्ट होती है फंदे डालने के बाद आप यह पूरी स्लाई में बना लेती हूं फिर दूसरी स्लाई दिखाती हूं अब रहन देखे सीडी स्लाई पर आगे हम पहला फंदा हमने स्लिप करा अगला हमने उल्टा बनाया एक सीधा एक उल्टा ऐसे हमें पूरी स्लाई बना देंगे दूसरी बस इनहीं दो स्लाई का एक डिजाइन है तो ऐसे आप बनाते जाए पूरी स्लाई आप ऐसे बना लेजिए तो फ्रेंड एवली टोपी आप एक डेड़ गंटे में बना सकते हो बड़े आराम से क्यूंकि यह मोटी वाली उन है और बहुत जल्दी जल्दी भी बन जाती है देखे जहां पतली वाली उन से तीन चार स्लाई यह बनाएंगे वहाँ एक ही स्लाई में हमारी यह उतनी लेंथ हो जाती है तो पूरी स्लाई में ऐसे बना लेते हूं बस इन ही दो स्लाईयों को अपने बार बार पीट करते जाना है तो थोड़ा सा मैं बना लेते हूं फिर कैप की गटाई बताते हूं यह पर हमने जो नीचे वाला बल्यू है इसको ऐसे फॉल्ड कर सकते हैं अगर करना चाहे ना करना है तो ऐसे भी छोड़ सकते हैं यह देखिए इसके बाद देखिए मैं सलाइया कॉंट करा देते हूं आपको दो तीन चार पांचे साथा नो दस ग्यरा बारा तेरा चोड़ा पंदरा सोला सत्रा और एक हमारी एक दो तीन चार पांचे साथा नो दस ग्यरा बारा तेरा चोड़ा पंदरा सोला सत्रा अठारा सलाइया एवली और देखिए एक दो तीन चार पांचे साथा नो दस ग्यरा ब 22 लाइँ यह वली हमने बनाई है 18 ए और वाई से तो ए आप चाहे सीधी साइड से यह वला धागा जोइंट करिए चाहे उल्टी से मैंने उल्टी सलाई से जोइंट करा है धागा और फिर 22 लाइँ और ए तो फ्रेंट यह 22 लाइँ ए और 18 ए तो इसके बाद 4 लाइँ एक दो दुरी चार मैंने बना लए चार और बना लेती हो उसके बाद हम इसकी गठाई करेंगी इसको देखिए अगर ऐसे आप फोल्ड भी करना जाते हैं तो इससे हमारे ही डिजाइन क्या बन गाएगा तू मैं ए यह आट सलाई ए बना लेती हूं इसके बाद पिर आगे दिखा गटाई करना मैंने कंप्लेट कर ली है यह नौस लाईयां बनाई हैं नौ श्राइयां यहां पे बना के मैं अब यहां पे दो कई करना बता हूंगे आपको तो पहले इसकी लेंथ बता देते हूं, यह देखिए, ओने 12 इंच है, मतलब 12 ही है, यह देखिए, 12 इंच हम ने इसकी लेंद बना लिया है, क्योंकि यहां से हम इसको फोल्ड करेंगे, अब इसकी घटाई करना बताती हूं, आपको, नौ स्लाई यह बना लिया है, और दसमी स्लाई पे हम इसकी घटाई करेंगे, दो का एक करेंगे, देखे कैसे, पहला फंदा हम स्लिप करेंगे, और एक सीधा है, एक उल्टा, ए सीधा और ए उल्टा, इन दो का एक कैसे कर देंगे पूरी स्लाई में, ए सीधा और ए उल्टा, ए सीधा और ए उल्टा ऐसे आप दो का एक करते जाएए पूरिश लाई में दो का एक दो का एक दो का एक फिर से दो का एक कि आप दो का एक दो का एक दो का एक दो का एक करते दो कि आ है इसको सीधा उलटा बनाना आता है वह एक और अराम अब उलटी सलाई देखिए तो सभी फंदों को हमने उलटा उलटा बना देना है पिर अगली सीधी सलाई पे फिर से हम दोकाई करेंगे तो एक पूरी सलाई में हम ऐसे उल्टा उल्टा बना लिजी इसको पूरी सलाई को पूरी सलाई मैं बना लेते हूँ फिर अगली दिखाते हूँ अब देखे अगली सीधी सलाई पे फिर से हमने दो काई कर देना है पहला फंदर स्लिफ करेंगे और ऐसे दो काई करते हैंगे पूरी सलाई में और इसके बाद उल्टी सलाई हम पूरी उल्टी बनाएंगे और फिर अगली सीधी सलाई दिखाते हूँ आपको अब देखे फ्रेंड यहां पे अठारा फंदर बचे तो फिर से हम तीसरी बार तो कहिक करते हैंगे ऐसे सभी फंदों को फिर उल्टी सलाई दिखाते हूँ अब देखे फ्रेंड यह दस फंदे बचे गे हमारे पास तो धागा यहां से काट लिजिए और अब हम सुई में धागा डालेंगे तो सुई भी आपको मोटी ही लेनी पड़ेगी इसमें ऐसे आप दागा डाल लिजिए और सभी फंदों को ऐसे सुई पर उतार लिजिए इसको टाइट कर लिजिए अब टाइट करने के बाद ऐसे उल्टा कर लिजिए और जिस इस कलर से देखे यहां भी मैंने यह वाला धागा छोड़ रखा है तो थोड़ा समय आपको दिखा देते हूं कैसे हम इसकी सिलाई करेंगे देखिए यह जो सीधी सीधी लूप दिख रही है हमें बस इसी को हमने जोड़ते जाना है एक इस साइड से एक इस साइड से ऐसे अब यह जो है पीचे वाला यहां पे आप उल्टा करके देख लिजिए इसको भी हमने ऐसे ही जॉइंट करना है देखिए यहां से भी और एक यहां से अब इस धागे के हम यहां पे इनोट लगा देंगे और दूसरे धागे से अब नीचे कासी लेंगे यहां से इसको काट दीजिएगा थोड़ा साइड पर लाके दो बार धागा गुमाएंगे और यह पक्का होके इसको काट देंगे अब यह जो दूसरा कलर है अब इस से हम इसकी सी लाई करेंगे तो यह देखिए यह भी हम बैसे ही सिलाई करेंगे इसकी भी जो सीधी सीधी लूप पनी भी है इसी को हम सी लेंगे तो इसकी पूरी सिलाई कर लेती हुए देखिए इसकी पूरी सिलाई कर दी मैंने तो इस तरी के से बहुती मौटी पॉप बन के आती है और यहां से हम इसको ऐसे फोल्ड कर देते हैं तो इस ऐसे बन के आती हैं देखिए फ्रेंगे प्रेम्स तो फ्रेंड एक वार जुरूर ट्राइ कीजिए गाइस को मोटी वाली उन से तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना सब्सक्राइब करना मेरी चैनल को थेंक यू